आज एक नई inspiring investing एपिसोड के साथ वीडियो शुरू करने से पहले बता दू कि ये एक stock market सीरीज है ये वीडियो स्पेशली उन लोग के लिए है जो stock market से एकदम अंजान है वीडियो के end तक उनको काफी अच्छी knowledge हो जाएगी stock market के बारे में I am confident about that so let's begin हम सभी ने अपने बचपन में ये बीच वाला तस्वीर देखा होगा ये सुझनो मुझे नीचे comments में बताएं और news में सुना भी होगा आज शेर वाजार भारी गिरावट के साथ बंद हुआ sensex 100 points की गिरावट के साथ बंद हुआ तो क्या होता है sensex जानेंगे आज और बहुत कुछ इस वीडियो में और detail में भी देखेंगे सबको तो सबसे कॉमन तज़्वीर जो आप अपने बच्पद में देखते थे यह है बॉंबे स्टॉक एक्सचेंज इन शॉर्ट बी एस ई इंडिया में जितने भी कंपनी लिस्टेड है स्टॉक मार्केट में सब बीएस सी पर है इसका एक इंडेक्स है जिसको हम लोग जानते हैं सेंसेक्स इसको अच्छे से समझते हैं तो ध्यान से सुनिएगा सेंसेक्स जो है वो टॉप थर्टी कंपनी का कलेक्शन है यह टॉप थर्टी कंपनी डिफरेंट सेक्टर के लीडर्स है जैसे HDFC, ICICI यह बैंकिंग सेक्टर में लीडर है ठीक वैसे ही इनफोसीस, TCS यह IT से सेक्टर के लीडर है यह जो 30 कंपनी है इनका ग्रोथ जब डिफरेंट सेक्टर में होगा तो अवरल सेंसेक्स का वैल्यू बढ़ेगा अब जिनको स्टॉक मार्केट में इंट्रेस्ट नहीं है या फिर जो अंजान है स्टॉक मार्केट से यह सोचेंगे कि यह सब मुझे क् एफेक्ट करेगा पाब मोशाय रुखिए आपको भी एफेक्ट करता है यह सब थोड़ा सबर रखे सब पता चल जाएगा आपको तो यह है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज इन शॉर्ट एनसी इसका जो इंडेक्स है वह है निफ्टी इट से कलेक्शन आफ टॉप फिफ्टी कमपनीज लेकिन जो टॉप 30 कमपनीज है वह सेंसेक्स और निफ्टी दोनों में कॉमन है बाकी जो 20 कमपनीज है उनका कंट्रिबूशन निफ्टी में उतना जादा नहीं है एक बात हमेशा याद रखेगा सेंसेक्स और निफ्टी में जो टॉप 30 कमपनीज यह टॉप 50 अगर कोई कंपनी खराब परफॉर्म करता है तो उसको उस लिस्ट से निकाल दिया जाता है और कोई नहीं कंपनी उसमें एड होता है उसको रिप्लेस करने के लिए अब फिर आप सोच रहे होंगे कि हाव इट एफेक्स में पेशेंस रखे कुछ देर में आपको सब पता चल अगर आपको कुछ नया जानने को मिल रहा है या फिर आप कुछ नया सीख भी रहे है तो वीडियो को लाइक जरूर करें जुट नहीं बोलूगा लेकिन मुझे इसके बारे में पहले नहीं पता था आज से दो साल पहले जब मैंने यह सब के बारे में पढ़ना स्टार्ट क जो देखता है कि कोई स्कैम तो नहीं हो रहा है स्टॉक मार्केट में अगर हुआ तो वो उसको इन्वेस्टिकेट करेगा जैसे अभी रिसेंटली हुआ था येस बैंक के के केस में और उसके बाद पीमसी के के केस में तब सब कुछ से भी कंट्रोल कर रहा था अब जो महिने जियो का रिचार्च करते हैं कि आफ जो पैसा कि करते है उस से रिलाइंस का रिवीन्य। बढ़ रहा है इंडिरेकली रिलाइंस का जो शेर फ्राइस है वो बढ़ेगा अब जबकि Reliance Sensex और Nifty दोनों में Listed है तो Sensex और Nifty का Performance भी अच्छा होगा ठीक वैसे ही बाकी जो Companies है वो भी कुछ Products Manufacture करती है जो आप और हम Use करते हैं Indirectly आप भी Stock Market से Connected हैं तो ये बात याद रखिए Sensex और Nifty का Performance अगर अच्छा हो रहा है तो Indicate करता है कि Economy अच्छी Condition में है जैसे अभी Corona के कारण Economy बहुत खराब है इसलिए Sensex और Nifty को भी आप देख सकते हैं World Economy भी अगर खराब हुआ तब भी इन दोनों पर Effect पड़ता है आप जितना जादा Consume करेंगे GDP उतना ही बढ़ेगा तो आपका Sensex और Nifty भी बढ़ेगा In short Sensex और Nifty Serve as Indicator of Indian Economy और In short GDP Sensex और Nifty का जो Point से वो क्या बता था है आज Sensex से 32,000 के Round मतलब अगर आपने 1957 में जब Sensex शुरू हुआ था अगर आपने 100 रुपे इन्वेस्ट की होते तो आज वो 32,000 के बराबर होता Same Nifty के साथ भी है क्यूं सुनके मजा आ रहा है ना कि 100 रुपे डाले और वो 32,000 हो गया आप अगर सोच रहे है Sensex और Nifty में इन्वेस्ट करने का तो आप मेरा ये दो वीडियो देखिए Are you financially literate or invest in mutual fund आपको पता चल जाएगा कि आपको कैसे Sensex और Nifty में इन्वेस्ट करना है आपको description और i button में उसका link मिल जाएगा नीचे दो graph है एक Sensex का है और एक Nifty का है आप देख सकते हैं उसमें 2008 और 2009 में graph नीचे चल गया था क्यों क्योंकि तब recession आया था लेकिन अगर आप overall graph देखेंगे तो वो graph air by air उपर ही जा रहा है तो आज हमने क्या देखा आज हमने देखा stock market के main regulating bodies क्या है उसके main components क्या है next video में हम देखेंगे कैसे हमें invest करना है stock market में और क्या होता है demet account trading account और उसको कैसे open करते हैं अगर आपको कुछ नया सीखने को मिला तो मुझे subscribe करें और bell icon दबा दें अगर आपके कोई भी सुजाव हो तो आप मुझे बेजिजा contact कर सकते हैं या फिर नीचे comments में भी लिख सकते हैं Thank you and happy investing